हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपको फिर से एक और नाइड जान का डोर्मेट बताने वाली हूँ जिसके लिए मैंने यहाँ पे तीन कलर ले लिये हैं यह रिखी और मैंने यह नौनमबर श्लाई ली हुई है जिससे मैं आपको बनाना बताऊंगी और मैंने यहाँ पे यह मोटी वूल है तो सिंगल ही मैंने दागा ले लिया है अगर आपके पास वूल पतली है तो आप वूल को फोल्ड कर ले तो यहाँ पे मैं 18 फंदों से आपको बहुती सिंपल सा रिजी सा एकदम प्यारा सा डोर्मेट बनाना बताऊंगी जो साथ में ही हम लैस को बनाएंगे तो आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज जरूर लाइक करें शेर करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह प्यारा सा हमारा डोर्मेट आपको कैसा लगा तो आईए हम डोर्मेट बनाना शुरूर करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हम 14 फंदे ले लेंगे यह रेखिए इस तरह से एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, तो यहाँ पर मैं 14 फंदे ले लेती हूँ कि फ्रेंज मैंने 14 फंदे ले लिए हैं और यहाँ पर हम दो फंदा अपना उस औरी चार फंदे हम ब्लू कलर से डालेंगे यह रेखिए इस तरह से दो, ती, चार, यह रेखिए यहाँ पर मैंने 14 फंदे इस कलर से ले लिए हैं और चार फंदे ब्लू कलर से तो यहाँ पर टोटल 18 फंदे मैंने ले लिए हैं आपको जितना बड़ा चाहिए आप अपने इस आपसे फंदे डाल के इसको बना सकते हैं और जो भी हम आपको डोर मैट बताने जा रहे हैं वो आप किसी भी तरह से यूज़ कर सकते हैं डोर मैट की जगा या टेबल मैट की जगा तो आईए हम आपको बनाना शुरू करते ह के 있어요 तो प्लीस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीस चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें तो यहां पर यह दिके सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम अपना एक two three चार तो चार फंदे हम बना लिए हैं ब्लू वाले और ये मेरूम कलर से 14 फंदे बना लेंगे एक सलाई यानी कि हम पहले सबसे पहले इस तरह से बना लेंगे तो सबसे पहले मैं एक सलाई इसी तरह से बना के इसको कंप्लेट करूँगी ये देखे फंदे डालने के बाद हमने सलाई को सीडी को बना लिया है अब हैं उल्टी तरफ तो उल्टी तरफ से भी हम उल्टा उल्टा इसको बना लेते हैं तो यहां तक मैं बना लेती हूं और चार फंदे ये भी बना लेती हूं तो देखी मैंने एक सलाई यहां पर बना ली है अब इसके बाद सलाई बनाने के बाद हम यहां से अपना डिजाइन बनाना शुरू करेंगे तो देखी किस तरह से तो यहां पे हम यह रिखे इस तरह से फंदा बढ़ाएंगे आपको जिस तरह से फंदा बढ़ाना आता है उस तरह से आप बढ़ा लें पर ये इस तरह से फंदा बढ़ाना सलाई के उपर से इस तरह से लपेट लेना बहुती सिंपल है ये तो यहाँ पर ही रिखिए हमने एक फंदा बढ़ा लिया है और यहाँ पर हम धागा पीछे करेंगे और ये वाला धागा हम इस तरह से खिशते हुए आगे लाएंगे तो यहाँ पर हम तेरा फंदे अपने बनाएंगे और लास्ट का एक फंदा छोड़ेंगे ये रेखिए तो लास्ट का मैंने एक फंदा छोड़ दिया है बिगरबुना यहीं से सलाई को पलट जाएंगे और उल्टी सलाई में हम इसको इस तरह से पूरा उल्टा उल्टा बना के कम्प्रेट करेंगे ये रेखिए और धागे को हम इस तरह से इसको रखेंगे और ब्लू से इस तरह से बनाएंगे ताकि यहाँ पर कोई आपका बीच में गैप नहीं आए ये रेखिए अब यहाँ पर मैं अपना दूसरा फंदा बढ़ा रही हूँ दो फंदे बढ़ चुके हैं और लाश्ट का हम एक फंदा छोड़ा है अब यहाँ पर हम दूसरा फंदा भी अपना छोड़ेंगे दोनों साइड से उल्टा उल्टा इसको बनाते हुए जाना है हमने और लाश्ट का एक फंदा हम छोड़ देंगे यहीं से सलाई को पलट जाएंगे उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे तो सीधी सलाई पर हम फिर से आगे हैं अब यहाँ पर मैं तीसरा फंदा अपना बढ़ा रही हूँ तीन फंदे हम बढ़ा चुके हैं और लाश्ट का तीसरा फंदा छोड़ेंगे धागा पीछे किया, ये मेरी सीधी सलाई है और इस वाले धागे को आगे लाएंगे ये देखे, सलाई को पलट जाएंगे पलटने के बाद उल्टि शलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे अभी ही यहाँ पे हम चौथा फंदा बढ़ाएंगे और लाश्ट का चौथा फंदा छोड़ेंगे तो एक फंदा हम बढ़ा रहे हैं और एक फंदा ही हम अपना छोड़ रहे हैं गे रेखी vool को हमने हर बार इसी तरह से Chris करना है ताकि आपका कोई haul नहीं बने हैं यह एक यह देखिए अब हम यहाँ पर 4 फंदा अपना बढ़ा रहे हैं 4 फंदे हो चुके हैं यह देखिए 3, 4 और 4 फंदे मैं डाली थी और 4 फंदे मैं बढ़ा लिये हैं तो यहाँ पे blue color से 8 फंदे हो चुके हैं अब यह देखिए last का हम 14 फंदा अपना छोड़ेंगे तो यहाँ पे last के हमने एक एक करके सबी फंदे यह छोड़ लेने हैं यहाँ पे 2 फंदे रहने एक तक बाकी के सबी फंदे हम छोड़ लेंगे यह देखिए यहाँ पे एक की करके 4 फंदे छोड़ लिया और 4 फंदे इधर बढ़ा लिये हैं यहीं से सलाई को पलट जाएंगे पलटने के बाद यह देखिए उल्टी साइट से हम अपना इसमें तीसरा कलर एड़ करेंगे तीसरा कलर मैं यहाँ पे एड़ करूंगी क्योंकि आदी पत्ती मैंने ब्लू से बना ली है आदी पत्ती मैं अपना तीसरा कलर लगाते हुए यह देखिए धागे को इस तरह से पकड़ लिये हैं और यहाँ पे यह देखिए इस तरह से तीसरा कलर एड़ कर दिया है ये देखिए अब हम फंदों को घटाएंगे ये देखिए अब तीनों कलर हमारे यहाँ पे लग चुके हैं अब हम यहाँ पे फंदा बढ़ाएंगे नहीं घटाएंगे और लास्ट का फिर से अपना फंदा छोड़ेंगे ये देखिए एक फंदा घटा दिया है लास्ट में हम फिर से एक फंदा छोड़ देंगे तो यहाँ पे पांच फंदे छोड़ जाएंगे ये देखिए यहां पर एक ही करके हमने सब भी फंदों को छोड़े लेना है, यह दो फंदे नहीं छोड़ने, बाकी के यहां पर दो, चार, छे, आट, दस, बारा, यह बारा फंदे एक ही करके हमने छोड़ने हैं, छोड़ने के बाद पूरी शलाई को बनाएंगे, बनाने के बाद फिर हम दुवारा छोड़ेंगे इसी तरह से यह देखिए पांच मां फंदा छोड़ दिया है यहीं से वापिस हो जाएंगे अब यहां पे चार फंदे फिर से छोड़ेंगे और यहां के चार फंदे हम घटा देंगे तो आठ फंदे छोड़ जाएंगे फिर से हमने उसी तरह से बढ यह देखिए इसको बनाना बिलकूल एजी है यह देखिए अब हम यहांपे दूसरा फंदा अपना घटा रहे हैं और लाश्ट का फिर से फंदा छोड़ेंगे तो देखिए यहां पे दो 12 फंदे छोड़ने के बाद फिर से मैं पूरी सलाई को यहांपे बनाओंगी तो आईए मैं पहले सबसे पहले 12 फंदे अपना छोड़ लेती हूँ इसके आगे आपको फिर दिखाती हूँ तो देखिए उल्टी श्राई को हम बना रहे हैं तो यहाँ पर यह देखिए मैं इस धागे को भी साथ साथ में ही अपना कर लूँगी इस तरह से यह दागा मैंने इस तरह कर लिया है यह दागा मैंने उपर की तरफ कर लिया है और आगे के फंदे हम बना लेंगे अब यहाँ पर अपना चोथा फंदा हम घटा देंगे यहाँ पर अभी पांच फंदे हैं तो यहाँ पर मैं चोथा फंदा अपना घटाओंगी ये रेखिए इस तरह से चोथा फंदा घटा दिये है इस तरह से बूल को आगे करेंगे पीछे करेंगे सौरी और लाश्ट का फिर से हम एक फंदा छोड़ देंगे लैस हमारी ये ये देखिए लाश्ट का मैंने यहाँ पे दो, चार और ये देखिए घटाने के वक्त हमने दो, चार तो यहाँ पे आठ फंदे छोड़ चुके हैं हमारे अब ये देखिए यहीं से हम अपना फिर से ब्लू कलर को एड़ करेंगे इसमें तो यहाँ पे हमारी एक पत्ती ये लैस्की बन चुकी है देखिए चार फंदों में अपना ब्लू कलर एड़ कर रही हूँ इस तरह से ये रेखिए यहाँ पे एक पत्ती हमारी ये लैस्की बन चुकी है जहाँ पे हम पोरे डोर्मेट में इसी तरह की लैस्की बनाईए ये अभी फंदा छोटा नहीं है ये रेखिए फिर से मैं फंदा बढ़ा रही हूँ यहाँ पे पिंक पे मैंने अपना फंदा घटाया है चार शलाईएयों पे और ब्लू पे मैंने 4 शलाईएयों पे फंदा बढ़ाया है लास्ट का एक एक फंदा चोड़ा है अभी फंदे छुटे नहीं है तो एक फंदा बढ़ चुका है बूल को अपनी तरफ करेंगे और लाश्ट का हम फिर से एक फंदा छोड़ेंगे ये देखिए तो चार फंदे बढ़ा लेती हूँ चार फंदे फिर से छोड़े लेती हूँ बूल को इसी तरह से क्रोश करना है हमने ताकि आपका कोई हॉल नहीं आए यहाँ पर अब यह रेखिए दूसरा फंदा हम बढ़ा रहे हैं यह रेखिए बूल को पीछे करेंगे और यह वाली ओल आगे लाएंगे अब यहाँ पर हम दो, तीन और यह चार लाश्ट का फिर से छोड़ दिया है अभी यहाँ पर चार फंदों में दो फंदा छोड़ना है और दो फंदा बढ़ाना है प्लीज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें यह देखिए अब हम यहाँ पर अपना तीसरा फंदा बढ़ा रहे हैं यह देखिए इस तरह से तीन चार पाँच छे सार यह देखिए लास्ट का मैं एक फंदा फिर से छोड़ू में यह देखिए तो यहाँ पर बढ़ाते वक्त मैंने यह तीन फंदे छोड़ दिये हैं अपने यहाँ पर यह देखिए तीन फंदे अभी छोड़े हैं और आठ फंदे हमने यहाँ पर फंदा बढ़ाते हुए छोड़े थे तो और घटाते हुए मैंने चार फंदे छोड़े हैं अब फिर से मैं बढ़ाते हुए तीन फंदे छोड़ चुकी हूँ अभी आठमा फंदा छोड़ना है और आठमा फंदा हमने बढ़ाना है गे रेखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ तो चोथा फंदा हम बढ़ा रहे हैं चोथा फंदा हम बढ़ा चुके हैं और यहां पे हम 12 फंदे अपना छोड़ चुके है यह देखिए 12 फंदे मैंने एक इक करके यह सभी छोड़ लिए हैं इसके बाद हम सलाई को पलट जाएंगे पलटने के बाद हम यहां पे यह रेखिए 4 सलाईयां हो चुकी हैं बलू की अब यहां से हम अपना इसमें यह देखें यह दूसरा color एड़ कर देंगे अब हम क्या करेंगे यहां पे छोड़ने के बार एक फंदा हम घटाएंगे और यहां पे total सबी फंदों को बना लेंगे सारे फंदे मैंने बना लेने हैं और फिर से हमने ये डिजाइन हमारा हमेशा इसी तरह से बनेगा ये देखिए यहाँ पर एक फंदा मैंने घताया और आगे के ये साथ फंदे बना लिए और साथ फंदे बनाने के बाद मैंने यहाँ पे सबी फंदे अपना 14 फंदे सबी बुन लेने है और बुनने के बाद मैं जिस तरह से एक बार ये छोड़ चुकी हूँ दो बार इसी तरह से मुझे छोड़ने है तो यहाँ पे तीन पत्तियां हमने बना लेनी है ये रेखिए लेस को आपने इसी तरह से बनाते हुए जाना है 4 फंदों पे मैंने ब्लू को अपना बढ़ाते हुए ये यहाँ पे ब्लू पे बढ़ाए हैं और या पिंक पे घटाए हैं इस तरह से ये लेस बनती चली जाएगी तो मैं तीन राउंड इसी तरह से गुमा लेती हूँ तीन पत्तियां एक बन चुकी है और दो और इसी तरह से बना के कंप्लेट करती हूँ फिर दिखाती हूँ आपको तो देखिए फ्रेंस मैंने अभी आपको दूसरी में बना के बताया था अब यहाँ पर यह देखिए एक बार एक पत्ति हम यहाँ तक बनाए है और दूसरी पत्ति हमने यहाँ तक बना ली है और तीसरी पर हमने यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक बना ली है और यहाँ पर यह देखिए 12 फंदे मैंने यह सभी छोड़े हुए है इसके बाद हम गटाते हुए पूरी सलाई को बना लेंगे सबी फंदों को मैं बना लूँगी लैस का डिजाइन आपका इसी तरह से बनता जाएगा इसमें आपने कुशने करना है चार फंदे बनाने लेंगे और चार फंदे ही फिर गटा लेंगे अब ये देखिए तीन राउंड हम गवा चुके हैं तीन पतियां बना चुके हैं बनाने के बाद हम सबी फंदों को ये देखिए सबी फंदों को मैं छोड़के बुन रही हूँ ये देखिए जो बारा फंदे छोड़े हैं सबी को हम बना रहे हैं यहाँ पे और बनाने के बाद ये रिखिए सारे फंदे मैंने छोड़े हैं तो मैंने पूरी श्लाई को बना लिया है और उल्टी श्लाई को भी मैं इसी तरह से बना के कम्प्रेट करूँ लिए तो अब यहाँ पे हमने कोई फंदा नहीं छोड़ना है क्योंकि हम तीन पतियां यहाँ पे बना चुके है तीन पतियां बना चुकी हूँ अब हमने क्या करना है यहाँ पे अब बारा फंदे अपना ये रिखिए जो हम बारा फंदे छोड़ते हुए आ रहे थे अब हमने वो नहीं छोड़ने है सबी को हम इसी तरह से बारे सलाईयां बुनके पूरा कम्प्लिट करेंगे एक दो तीन तीन राउंड गुमा चुके हैं इसके बाद कोई फंदा नहीं छोड़ेंगे लैस हमारी इसी तरह से बनती जाएगी और यहाँ पे हम पूरी अपने अठारे फंदों को बुनते हुए बारे सलाईयां कम्प्लिट करेंगे और लैस का डिजाइन यह हमारा इसी तरह से चलेगा इसमें भी कुछ नहीं करना है तो यहाँ पे मैं बारे सलाईयां सीधा सीधा बुन लेती हूँ बिना छोड़े यह फंदे तो यहाँ पे अठारे फंदों की बारे सलाईयां उपर को बुन लेनी है इस तरह से और यहाँ पे तीन राउंड गुमा चुके हैं उसके बाद इसी तरह से बनाना है तो आईये मैं बना लेती हूँ बारे सलाईयां फिर दिखा तो देखिए फ्रेंस मैंने यहाँ पे तीन पत्तियां बनाने के बाद यह देखिए एक दो तीन तीन बार मैंने एक एक फंदा बारा बारा फंदे हर शोड़े हुए हैं और यहाँ पे मेरा यह लैस वाला डेजाइन चार फंदे बढ़ रहे हैं और चार फंदे ही घट रहे हैं और यह देखिए मैंने यहाँ पर पत्तियां बनानी के बाद यह देखिए इस तरह से तीन पत्तियां यह देखिए अपने से ही पता चल रहा है कहां से कहां तक पत्ति हमारी बनके तो देखे, मैंने यहाँ पर यह अपनी 12 सलाईयां बना ली हैं, यानि कि दोनों तरब की 24 सलाईयां टोटल कर ली हैं, यह रिखे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, अब जिस तरह से यहाँ पर यह तीन राउंड पतियां गुमाई है सेम तरीके से अब फिर से हम उसी तरह से यह रिखे, फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे, लैस वाला यह डिजाइन हम चार फंदे बढ़ाएंगे और चार फंदे ही घटाएंगे, दागा पिछे करेंगे, अब हम फिर से एक, फंदा अपना छोड़ेंगे, तीन बार, तीन पत एक एक फंदा फिर से छोड़ेंगे, तो जिस तरह से यहां से यह राउंड गुमाया हुआ है, उसी तरह से यहां से गुमाएंगे, और गुमाने के बाद इस तरफ हम आ जाएंगे, तो बारा सलाइया इस तरफ भी हम यहां पर बना लेंगे, तीन पतियां बनाने के बाद, ज तो इसको बनाना बिल्कुल एजी है बहुत ही आसानी से बन जाता है तो देखिए यहां पर फिर से मैं अपना वही फिर से शुरूबात कर रही हूं अब एक फंदा छोड़ दिया है और यहां पर बारा फंदे छोड़ेंगे इसी तरह से तीन बार तीन पतियां बनाके कंप्लेट करेंगे उल्टी स्लाई में कुछ नहीं करना है उल्टी स्लाई में यहीं पर लैस वाला डिजाइन हमने बस हर बार चेंज करना है जैसे कि हमने चार स्लाई यह बनाई है बढ़ाते हुए और इसको कर लेती हूँ यहाँ पे तीन पतियां बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ तो देखी फ्रेंस मैंने यहाँ पे अपना बना लिया है और यह देखी तीन पतियां मैंने यहाँ पे बनाई है एक दो तीन और यह देखी तीन पतियां बनाने के बाद फिर से मैंने बारश लाई आपनी बना ली है जैसे कि मैंने यहां शुरू बात में अपना तीन पतियां बना करेंगे तो यहां पर देखीस को हम यहां पर इस और यह वाला फंदे सभी को घटा के यहां पर इस तरह से बंद कर देंगे यह रिखिए बहुत ही आसान है बिल्कुल ईजी तरीके से हमारा यहां पर पिंक आ रहा है तो यहां पर ब्लू आया है और यहां पे सभी फंदों को घटाने के बाद यहां पे हम इस तरह से इसकी शिलाई कर देंगे तो यहां पर काफी सुन्दर हमारा डॉर्मेट बनके कंप्लीट हो गया तो चलिए मैं सबी फंदों को बंद करती हूं और इसको सिल लेती हूं और इसके बाद यहां पर पूरा सिलना भी इसको बिलकुल लेजी है इस तरह से यह सिल जाएगा यह देखिए